ओम नमाश शिवाए तक लगी रहेगी तत्पस्चाथ त्रयोट्शी तिथी प्रारंब हो जाएगी चंद्रमा स्वाती नक्षत्र में पूरे दिन चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी राहु देव हैं आज के जन्मे जातक सुन्दर बुद्धिमान लोगप्रिय सफल व्यापारी देवताओं और ब्रामणों के भक्त होते हैं ऐसे जातक संवेदन सील, नियाएप्री, अस्पस्टवादी, पूर्वानुमान लगाने में कुशल, अद्भूत, अस्मरन सक्ती वाले, तर्क सक्ती वाले और उच्चभिलासी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, शुक्र और राहु की इस्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे आज चंद्रमा की यूति शुक्र के साथ बनी रहेगी मगर नक्षत्र राहु का होगा, जिससे अतिर्प्त कार्य छमता का लाब होगा नित्यत करने की छमता पैदा होगी और कुशलता से हर कारे करने में सफल रहेंगे मगर साथ ही शुक्र की यूति और राहु के नक्षत्र से निरने लेने की छमता में उतार चड़ाओ बना रहेगा मन को किसी एक विशे पर एकागर करने में दिक्कत होगी अनिस्चित्ता का भाव और मन में न कारात्मक विचारों का पैदा हो ना भी संभावित है अपने सामान के पति सचेत रहें, गायब होने या चोरी होने का अंदेशा भी बनता है हलाकि सुक्र चन्रमा की युति भावनात्मक रिष्टों को बल देगी वैवाईक मामले सफल रहेंगे और मधूर संबंद प्रगाड होंगे आज का दिन रिड़ मुक्ती के लिए विशेशा है हन्मान जी को भूंदी के लड़ू भोग लगाएं और बच्चों में बाटें मेश राशी के जाता कुर्जावान महसूस करेंगे हर काम आसानी से संपन होंगे मगर कुछ कामल में रिड़्यमात्मक इस्तिती काइम रहेगी और साजेदारी के कामों में सावधानी अपेक्चित है नीजी सुक संतुष्टी में कमी मा के स्वास्त की चिंता जमीन जायदार संबंधी विवाद और दोसा रोपन इत्यादी की संभावना भी बनती है सावधानी अपेक्चित है हाला कि आपकी कारी ओजनाओं में अधिकारियों का सहीयोग बना रहेगा नीजी संबंध प्रगार होंगे बिवाद संबंधी मामलों में अनुकूलता मिलेगी अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी प्रयास जारी रखें अपने सामान के प्रति सचेत रहें और वाहन चलाने में वी से सावधानी बढ़तें ब्रिश राशी के जात्कों को स्वास संबंधी मामलों में सचेत रहना चाहिए सुक्र और चंद्रमा दोनों छठमे भाव में चल रहे हैं नकारात्मक विचार संभावित है और मन में अनाप सनाप दुष चिंताएं आती रहेंगी हलाकि आपकी कारी ओजनाय सुचारू ढंक से चलती रहेंगी और प्रतियोगी भावना विक्सित होगी नीजी संबंध प्रगाड होंगे पारिवारिक सुख संतुष्टी में बिद्धी होगी नीजी निवेश में सासन सत्ता का सहीयोग मिलेगा अभिष्ट मित्रों से मुलाकाद होगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और रुका हुआ धन वापस मिल सकता है संतान संबंधी मामलों में अनुकूलता बनी रहेगी अध्यान अध्यापन के लिए आज का दिम सामान रहेगा सफलता के लिए प्रयास जारी रखे मिथुन राशिके जातों के आत्मिश्वास में दिद्धी होगी और नए अनुगह प्राप्तों के रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी आधरनिय व्यक्तियों या उच्च अधिकारियों की त्रेणा लावगदाया कसी दोगी शुक्र और चंद्रमा की यूती पाँचने घर में सक्रियता को बढ़ाने वाली होगी और नई कार्योजनाओं के लिए अतिरिक तुर्जा का संचार होगा और उचित दिशान देश मिलता रहेगा मगर कुछ कामों में ब्रहमात्मा की स्तिती भी बनी रहेगी वयवाइक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा आर्थिक मामलों में सोच समझ कर उचित निरना लेना चाहिए सक्षा प्रद्योगिता में सफलता मिलेगी मौसम संबंदी होने वाले संकरमन से सावधान रहे और स्वास संबंदी आवसिक सावधानी बनाए रखे करक राशिके जात्कों के कारेशे तकी अतिरिक्त जिम्मेदारी बनी रहेगी आपका अद्लिश्वास और उर्यास्तर दोनों हर काम संपन करने के लिए सक्षम होंगे आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा रुके हुए काम संपन होंगे बड़े कामों में निवेश का योग बनता है मगर अधिक जोखिम वाले महत्पूर निर्णे आज के लिए टाल दें व पीसी समारोह में सामिल होने का मोका मिलेगा साथ ही पदनी के स्वास पर ध्यान देना चाहिए सिंग राचिक जात्कों के लिए स्वास संबंधि अनिपылता मिलेबी सखार आत्मत प्रयासों का दोर जारी रहेगा और कार्यश्यतर के विकास की मानसिक्ता बनी रहेगी, आपके महनत और देड़िछा सक्ती से कारेच च्छत्र के विस्तार में मदद मिलेगी, चंद्रमा पराकरम भाव में राहू के नक्षत्र में चल रहे हैं, विभागी अधिकारीयों का स्थाईयोग बना रहेगा, ब्यावसाईक और आठिक मामलों में मन मुताविक लाव मिलेगा विध्यार्थियों के लिए आज का दिन संखर्स वाला होगा नेजी रिष्टे प्रगाण होंगे मगर कुछ मामलों में अनावसक वाद विवाद, दोसारोपन, विरोधियों से सावधानी और नकारात्मक विचारों वाली व्यक्तियों से दूरी बना कर रहना चाहिए करन्याराशि के जात्कों के वाणी में तेजसीता और प्रभावसाली ढंक से पेस करने की रचनात्मक पहल विक्सित होगी चंद्रमा दूसरे भाव में चल रहे हैं, आर्थिक लाव मन मुताविक मिलेगा स्वास में सुधार वा आदमी स्वास में दिध्धी होगी सकारात्मक पहल सामाजिक मानपतिष्ठा बढ़ाने में मदद करेंगे सरकारी करमचारी लाभानित होंगे साजेदारी वा मित्र जनों से लाव संबाव है नई व्यावसाई की वजनाओं के प्रियास सार्थक होंगे और सिक्षा प्रत जोगता में मेहनुत करनी पड़ेगी प्रियास जारी रखें मगर अधिक आर्थिक जोखिम वाले निरनाय लेने से बचें और स्वास संबन्दी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए साथ ही बिरोधियों की साजिस से सावधानी अप्रेक्चित है तूला राशिबाले जात्मों की रचनात्मक सक्रियता विक्सित होंगी आर्थिक लाव अतिरिक्त जिम्मेदारी और सामाजिक मान परतिष्ठा पूरे दिन बनी रहेगी चंद्रमा आपकी राशी पर ही हैं कारेच छेतर में साकारादमक पिरणा मिलती रहेगी नई कारी गोजिनाओं में सासन सब्ता वाधिकारियों का सही योग मिलता रहेगा विद्याथियों के लिए समय अनकूल है सुच्छा प्रतियोगता में सब्खलता मिलेगी मगर कारेच छेतर के महतपुर्य निड्ड़ने लेने में दिक्कत और स्वास संबंदी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल गहेगा और सामाजिक समारों में सामी होने का मौका मिलेगा ब्रिश्चिक रासे के जात्मों के लिए आज का दिन अच्छे कामों में खर्च, नीजी निवेस और ब्यावसाई कुन्नती के लिए सहयोग करेगा चंद्रमा ब्याय भाव में चल रहे हैं, कार योजनाय सुचारू डंग से चलती रहेंगी आर्थिक लार के इस्तिती सामान रहेगी और संतान संबंधी मामलों में बहुत प्रतिक्षित काम पूरे होंगे कारेच्छेतर में उत्कृष्ट सफलता और सरकारी सहयोग भी संभावित है स्वास संबंधी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामान है सिक्षा प्रतियोगता में सहयोग मिलेगा पारिवारिक सुख सभाद में ब्रिद्धी होगी और नेजी समन्ध प्रगाड होंगे साथ ही यातरा के दोरान अपने सामान के प्रति सचेत रहेगी धनुराशिके जात्कों के रुके हुए काम पूरे होंगे आठिक लाव के इस्तिती मन मताबिक बनी रहेगी कारेश्चतर में सकारात्मक उट्साह जारी रहेगा और रचनात्मक सक्रीता बनी रहेगी उर्जा अस्तर में बृध्धियोगी और प्रतियोगी भावना विख्जित होगी, आर्थिक लाव में सहयोग मिलेगा और साज्य दारी सफल रहेगी, सिक्षा प्रतियोगता में सफलता मिलेगी, संतान संबंधी सुफ समाचार मिल सकता है, विध्याथियों के लिए आज का द मिलताएं भी संभावित है, साउधानी अप्रेशित है, मकर राश के जात्मों को स्वास संबंदी साउधानिया रखनी चाहिए, आज का दिन कार्योजनाओं के विकास और सुधार के साथ साहता विकारियों, राजनीतिक ग्रतियों और सही योगियों के साथ बीतेगा, अध्यापन के लिए समय अनकूल है, माहल को अपने अनुरूप करने में सफल रहेंगे, पारिवारिक सुख सवाद में विद्धी होगी, नीजी रिस्तों में सुधार और साजेदारी में लाव संभाव है, मगर वाहन सावधानी से चलाएं और कारेश चेत्र में आर्थिक स कुम्भरास के जात्कों के लिए आज का दिन कारेश चेत्र के लिए भाग चाली रहेगा, कोई बड़ी जिम्मेदारी पूरी हो सकती है, नई कारियोजनाव में मदद मिलेगी और धार्मिक भावना में विद्धी होगी, नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहे मगर भी रोधी परास्त रहेंगे, आत्मिश्वास में कमी सरकारी कामकाज में हस्तक छेप और विवात की संभावना भी बनती है, हाला कि सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, संतान संबंधी जिम्मेदारियां पूरी होंगी, भावनात्मक लगाव बना रहेगा, वाड़ी में उतावलापन और स्वास संबंधे जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए, मीन राश्य के जात्कों के लिए ब्रिहस्पति, बुद्ध और सूरे की यूतिक कई छेत्रों में अनकुल परिस्थितियां पैदा करेगा, बहु प्रतिक्षित कारी संबंध होंगे कारेशेवर में मेहनत की प्रवित्ति जारी रहेगी, छोटी यात्रा भी संबावित है, मगर मन मुताविक आर्थिक लाव में कमी महसूस होगी, चंद्रमा के राहू के नक्षत्र में चलने की वज़ह से मन में नकारात्मक भाव, उत्साहिंता की इस्थिति और महत्पोर न के लिए आज का दिन सामाने वहेगा, अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी, स्वास्सम्बंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए और वाहन सावधानी से चलाएं, आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवाये